हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 6 और 7 गणित विषय की workbook 2023-24 के कार्य पत्रक 97 को हल करना सीखेंगे। बच्चों, आज के इस कार्यपत्रक में हम बोडमास के नियमों की समझ बना पाना सीखेंगे। तो बच्चों, सबसे पहले हम बोडमास की फुल फॉर्म को समझते हैं कि आखिर बोडमास नियम का मतलब क्या है। तो देखो बच्चों, बी का मतलब है ब्रैकेट। बी का मतलब क्या है बच्चों? ब्रैकेट। यानी सबसे पहले आपको क्या हल करना है? ब्रैकेट को हल करना है। अब बच्चों, ब्रैकेट को जब हम हल करेंगे तो ब्रैकेट को हल करने का क्रम क्या होगा? तो बच्चों, सबसे पहले हम इस मंजिले ब्रैकेट को क्या करेंगे? हल करेंगे। फिर बच्चों इस कोष्टक वाले ब्रैकेट को और फिर बच्चों इस छोटे कोष्टक को हल करेंगे। ठीक है। दूसरा बच्चों ओ है, ओ का मतलब है बच्चों ऑर्डर। क्या है बच्चों? ऑर्डर। यानी जब हम ब्रैकेट को हल कर देंगे उसके बाद बच्चों हम इसको हल करेंगे। उसके बाद बच्चों हम जो घात वाले पद होते हैं जैसे एक्स स्क्वायर, वाई की घात तीन या बच्चों अंडरवुड में एक्स, इस वाले पदों को हम दूसरे नंबर पे हल करेंगे। बच्चों डी का मतलब है डिवीजन। क्या है बच्चों? डिवीजन। डिवीजन का मतलब क्या होता है बच्चों? भाग। क्या होता है? डिवीजन का मतलब होता है बच्चों भाग। तो पहले हम ब्रैकेट को हल करेंगे, उसके बाद घात वाले पदों को, उसके बाद बच्चों क्या करेंगे? भाग वाले प्रश्न को हल करेंगे। उसके बाद बच्चों एम, एम का मतलब क्या है? मल्टीप्लीकेशन। ठीक है, क्या है बच्चों? मल्टीप्लीकेशन मतलब क्या होता है बच्चों? गुणा। भाग के बाद हम किसको हल करेंगे बच्चों? गुणा को। फिर है बच्चों आपका ए, ए का मतलब क्या है? एडिशन। एडिशन का मतलब क्या है बच्चों? एडिशन का मतलब है जोड़। क्या है बच्चों? जोड़। गुणा के बाद हम किसको करेंगे? जोड़ को करेंगे। उसके बाद है बच्चों एस, एस का मतलब क्या होता है? सब्सट्रैक्शन। क्या होता है बच्चों? सब्सट्रैक्शन यानी कि घटाव। ठीक है, तो बच्चों बोडमास के नियम का यही पूरा अर्थ होता है। बी का मतलब है बच्चों ब्रैकेट। सबसे पहले आपको ब्रैकेट को हल करना है, उसके बाद ऑर्डर यानी कि बच्चों जो घात वाले पद होते हैं उनको, फिर तीसरे नंबर पे भाग। अब बच्चों जो भाग और जो गुणा है वो हमेशा हम कहां से हल करेंगे? हम बच्चों लेफ्ट टू राइट, ठीक है, बाएं से दाएं भाग की ओर हल करेंगे, लेफ्ट टू राइट। भाग और गुणा दोनों को बच्चों हम लेफ्ट टू राइट सॉल्व करेंगे। कैसे सॉल्व करेंगे? लेफ्ट टू राइट यानी बाएं से दाएं भाग की ओर। फिर बच्चों हम करेंगे जोड़ और फिर करेंगे बच्चों घटाव। ठीक है, देखो बच्चों पहला प्रश्न, यहाँ पर बच्चों पहला प्रश्न दिया गया है, नीचे दिए गए प्रश्नों को हल करें। क है चार प्लस तीन गुणा दो। तो बच्चों सबसे पहले किसको हल करेंगे? ब्रैकेट को। तो देखो यहाँ पर चार है प्लस तीन गुणा दो कितना हो जाएगा? छह। तो चार प्लस छह बच्चों कितना हो जाएगा? दस। कितना हो जाएगा? दस। दूसरा बच्चों देखो ख, यहाँ पर सबसे पहले ब्रैकेट को तीन प्लस पांच कितना हो गया? आठ। तो बच्चों आठ भाग आठ, आठ में आठ का भाग कितनी बार जाएगा बच्चों? एक बार।
आगे बच्चों ग, तीन प्लस पांच आठ गुणा आठ कितना हो जाएगा? सिक्सटी फोर। आगे बच्चों घ, दस माइनस पांच कितना होगा? पांच गुणा सात, पांच गुणा सात कितना होगा बच्चों? पैंतीस। आगे बच्चों ड, तेईस माइनस पांच, बच्चों तेईस में से पांच घटाना है, कितना हो जाएगा बच्चों? अट्ठारह, अट्ठारह गुणा पांच कितना हो जाएगा? नब्बे। फिर सौ, तीन गुणा पांच कितना होगा? पंद्रह, पंद्रह गुणा पांच कितना होगा? पचहत्तर, सेवेंटी फाइव। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या दो। कोष्ठक चिन्ह का सही प्रयोग करें और सही उत्तर तक पहुंचे। यानी आपके सामने जो संख्या लिखी गई है उसमें कोष्ठक का सही जगह उपयोग करना है। तो बच्चों देखो यहाँ पर छह कब आएगा? जब 20 के अंदर हम चार का भाग देंगे तो कितना आएगा? पांच, पांच और एक को जोड़ेंगे तो छह, यानी ब्रैकेट कहां पर होगा? यहां पर। ठीक है, तो 20 में चार का भाग देंगे बच्चों पांच, पांच प्लस एक कितना हो जाएगा? छह हो जाएगा। फिर है बच्चों ख, हमें बच्चों क्या करना है? देखो कितना है इधर तेईस, तो बच्चों हम भाग का आपके ब्रैकेट का निशान कहां पे लगाएंगे? यहां पर। तो बच्चों देखो 20 प्लस 12 में तीन का भाग कितना आ जाएगा? चार माइनस एक, तो चार माइनस एक यानी कि तीन। बच्चों 20 प्लस तीन कितना हो जाएगा? तेईस। आगे है बच्चों घ, कितना लाना है यहाँ पर? पांच। ठीक है, तो बच्चों चौदह प्लस एक कितना हो जाएगा? पंद्रह। और बच्चों पंद्रह में पांच किसका भाग देना है? तीन का, तो कितना आ जाएगा बच्चों? पांच आ जाएगा। तो चौदह प्लस एक को हम रखेंगे ब्रैकेट में। आगे बच्चों घ, यहां पर देखो बच्चों ब्रैकेट में किसे रखेंगे? इसे रख देंगे ब्रैकेट में। तो बच्चों देखो सोलह प्लस आठ कितना हो जाएगा? चौबीस। चौबीस में भाग देना है बच्चों तीन का, कितना आ जाएगा? आठ। अगला है बच्चों ड, यहां पर देखो बच्चों छह प्लस तीन को रखेंगे ब्रैकेट में, तो बच्चों अठारह भाग कितना हो जाएगा? नौ। तो हल कितना आ जाएगा बच्चों? दो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या तीन। यहाँ पर ब्रैकेट प्लस माइनस गुणा और भाग का सही प्रयोग करना है और हमें सही उत्तर तक पहुंचना है। देखो बच्चों प्रश्न संख्या क, यहाँ पर बच्चों कितना लाना है? देखो पच्चीस, कितना लाना है बच्चों? पच्चीस लाना है हमें। तो बच्चों देखो पच्चीस कब आएगा? बच्चों पांच, यहां पर हम क्या करेंगे? चार और छह, चार और छह के बीच में क्या करते हैं बच्चों? चार और छह के बीच में कर देते हैं जोड़। क्या करेंगे बच्चों? जोड़। फिर बच्चों पांच के साथ क्या करेंगे? गुणा। तो पांच गुणा दस कितना हो गया बच्चों? पचास। पचास में भाग देना है दो का, कितना आ जाएगा? पच्चीस। देखो बच्चों पांच फिर गुणा दस फिर भाग दो, तो बच्चों पांच गुणा दस पचास, पचास में दो का भाग देना है तो बच्चों फिर कितना आ जाएगा? पच्चीस आ जाएगा। ठीक है, तो यहां पर पांच गुणा दस फिर भाग दो तो पच्चीस आ जाएगा।
आगे बच्चों देखो ख, यहाँ पर चार गुणा चार और दो गुणा सात, ठीक है, और बीच में लगा देंगे जोड़ का निशान। तो बच्चों देखो यहाँ पर चार गुणा चार सोलह प्लस दो गुणा सात चौदह, सोलह प्लस चौदह कितना हो जाएगा बच्चों तीस। आगे बच्चों ग, ग में क्या करना है बच्चों, तीस माइनस दो गुणा तीन, तो बच्चों तीस में से कितना घटाना है छह, तो कितना आ जाएगा चौबीस। आगे बच्चों घ, यहाँ पर देखो, यहाँ पर बच्चों चार भाग दो, चार भाग दो, फिर बच्चों माइनस आठ भाग दो, ठीक है, चार भाग दो माइनस आठ भाग दो, यहाँ पर क्या करना है माइनस, तो बच्चों चार भाग दो कितना आ जाएगा बच्चों दो माइनस आठ भाग आठ कितना आ जाएगा एक, दो में से एक जाएगा तो बच्चों एक आ जाएगा। अगला है बच्चों ड, यहाँ पर देखो बच्चों सोलह फिर भाग किसका देना है बच्चों पांच प्लस तीन, बच्चों सोलह में किसका भाग देना है आठ का, कितना आ जाएगा बच्चों सोलह भाग आठ कितना आ जाएगा दो, ठीक है, प्लस एक तो कितना आ जाएगा बच्चों, तो आ जाएगा आपका तीन। आगे बच्चों छह, यहाँ पर दस प्लस दो गुणा तीन, तो बच्चों दस प्लस छह कितना हो जाएगा सोलह हो जाएगा। आगे बच्चों प्रश्न संख्या चार, दी गई संख्याओं को हल करें। देखो बच्चों पहला प्रश्न है क, आठ प्लस, देखो पहले गुणा हल होगा तो बच्चों आठ प्लस पच्चीस माइनस चार, फिर देखो पहले क्या होगी जोड़, पच्चीस और आठ कितना होगा बच्चों पच्चीस और आठ, तो बच्चों पच्चीस और आठ हो जाएगा तैतीस, तैतीस में से कितना घटाना है चार, तो कितना हो जाएगा उनतीस। आगे बच्चों ख, देखो आठ चंग अड़तालीस, तीन प्लस अड़तालीस माइनस छह, बच्चों अड़तालीस और तीन इक्यावन, इक्यावन में से छह घटाना है तो बच्चों इक्यावन में से छह जाएगा तो बच्चों यहां पर कितना बचेगा, देखो अड़तालीस और तीन कितना हो जाएगा बच्चों इक्यावन, ठीक है, इक्यावन में से कितना घटाना है बच्चों, इक्यावन में से छह घटाना है, तो बच्चों इक्यावन में से छह जाएगा तो पीछे कितना बचेगा बच्चों, पीछे बचेगा आपका पैंतालीस, कितना बचेगा बच्चों पैंतालीस, ठीक है। आगे बच्चों ग, यहां पर देखो बच्चों बारह प्लस तीन गुणा बारह, तो बच्चों तीन गुणा बारह कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा छत्तीस, बारह प्लस छत्तीस माइनस दो, बच्चों बारह में से दो कम हो गया तो कितना हो गया दस, छत्तीस प्लस दस कितना हो जाएगा बच्चों फोर्टी सिक्स। अगला है बच्चों ग, यहाँ पर देखो बीस प्लस बीस गुणा दो चालीस माइनस दस, बच्चों चालीस में से दस कम होगा तो कितना बचेगा तीस, बीस प्लस तीस कितना हो जाएगा बच्चों पचास हो जाएगा, ठीक है।
आगे बच्चों बात करें यहाँ पर प्रश्न संख्या पांच, निम्न तालिका में दी गई संख्याओं का क्या करना है बच्चों, योग करना है। देखो प्रश्न संख्या क कितना है बच्चों, माइनस का आठ और प्लस का छह। तो बच्चों देखो माइनस का आठ प्लस का छह, बच्चों छह में से आठ नहीं जाता है, आठ में से छह गया तो दो, बड़ी संख्या माइनस की थी तो माइनस, यानी माइनस का दो। अब बच्चों ये परिणाम कैसा है बच्चों, ये परिणाम है ऋणात्मक, यानी कि माइनस में है, तो हम क्या लिखेंगे, ऋणात्मक। आगे बच्चों ख, देखो माइनस का चौदह बच्चों और माइनस का आठ, तो बच्चों माइनस का चौदह और माइनस का आठ माइनस का बाईस, ठीक है, कितना हो जाएगा माइनस का बाईस। तो बच्चों ये भी कैसा है बच्चों, ये भी है ऋणात्मक। कैसा है बच्चों, ये भी है ऋणात्मक। आगे बच्चों ग, प्लस का सत्ताईस में से कितना घटाना है, तेरह, तो सत्ताईस में से तेरह जाएगा तो कितना बचेगा, चौदह, तो चौदह यहाँ पर उत्तर आएगा। और बच्चों ये कैसा है, ये है बच्चों धनात्मक। कैसा है बच्चों, ये है आपका धनात्मक। आगे बच्चों ग है माइनस का पैंतीस माइनस का इक्कीस, बच्चों कितना हो जाएगा, माइनस का छप्पन, और ये कैसा है बच्चों, ये है बच्चों ऋणात्मक। कैसा है, ऋणात्मक, ठीक है। तो इस तरह बच्चों हमने कार्य पत्रक 97 के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो बच्चों लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।